हेलो क्लास, एवरेज का आज हम 9th पार्ट पढ़ेंगे, कोशन्स देखते हैं, बहुत ही बेसिक कोशन है, बोड पे जो मैंने लिखे हुए हैं, पार्ट 1 में अकसर आते हैं, मतलब कि जो बहुत ही बेसिक हैं, उसमें आते हैं, लेकिन पार्ट 9 में मैं एक बर आपको दिवाइड कर दो, लेकिन वो बहुत लेंदी हो जाएगा, अगर हम इसको प्लस करते रहेंगे तो, तो जब भी आप यह देखो कि जो गैप है, सारे नंबर के बीच में, इकोल गैप है, देखिए, सब के बीच में दो-दो का गैप है, जितने भी नंबर से हैं, सब में दो दो से उसको डिवाइड कर दीजिए, यह कितना हो जाएगा, 16, 16 by 2 हमारा कितना जाएगा, 8 हमारा answer हो जाएगा, यह जो नंबर 8 है, वो हमारी average है, देखिए, तीन नंबर यहाँ छुट गे, तीन नंबर यहाँ चुट गे, बीच का नंबर क्या है, 8, 8 ही हमारा average है, जब भ फोस नंबर उठाया, लास नंबर उठाया, एड किया दोनों को और डिवाइड कर दिया 2 से, यह हो गया 56, यह हो गया 2, हमारा answer कितना हो गया, 28 हमारी average आगी, अब find the average of, अब यह देखिए, यह जितने भी series लिखी हुए, अब हम इनको एड करने बैठेंगे तो हमारा पूर नंबर उठाया, 2 से डिवाइड कर दिया, यह कितना हो गया, 29 divided by 2, हमारा answer कितना हो जाएगा, 14.5 हमारी average हो जाएगी, यह था average का part 9, part 10 में, और अच्छे questions के साथ मिलेंगे, by the time keep learning and keep practicing, thank you so much.